Number six, spending tracker. ये काफ़ी बड़ी ऐप है उन सभी यूजर्स के लिए जो अपने स्पेंडिंग को कंट्रोल करना चाहते हैं या उसको मेंटेन रखना चाहते हैं। इसमें आपको बहुत ही ईजी और सिंपल सा यूआई देखने को मिलता है, जहां आपको अपनी इनकम ऐड करना होती है और उसके बाद आप जब कहीं भी कुछ स्पेंड करते हैं तो बस यहाँ उसे अपडेट कर दीजिए और हर बार ये आपको रिमेनिंग बैलेंस कैलकुलेट करके शो कर देता है। इसमें आप जितने भी ट्रांजैक्शन करते हैं वो सभी देख सकते हैं और अपने हिसाब से एक्सपेंसेस और इनकम के लिए डिफरेंट कैटेगरीज भी आप क्रिएट कर सकते हैं। वैसे अभी ये यहाँ डॉलर बता रहा है, लेकिन सेटिंग में जाकर आप इसे रुपीज़ के सिंबल में भी चेंज कर सकते हैं। सेटिंग में आपको फॉन्ट स्टाइल चेंज करने के ऑप्शन के साथ डार्क मोड और दूसरे ऑप्शंस भी मिलेंगे। इसके ट्रांजैक्शन में जाकर आप मंथली, वीकली या ईयरली स्पेंडिंग भी देख सकते हैं। और क्योंकि ये फ्री ऐप है तो बीच में एड्स आते रहते हैं जिनको आप बंद करके अपना काम कर सकते हैं। Number five, Fleksy free keyboard. अगर आपको भी अपना बोरिंग डिफॉल्ट कीबोर्ड पसंद नहीं है और आप कुछ कलरफुल फंकी ट्राई करना चाहते हैं तो एक बार आपको इसे ट्राई करके जरूर देखना चाहिए। इसमें आपको काफी सारे पेड और फ्री थीम्स मिलते हैं। इसके अलावा यहीं से आप जेस्टर्स में जाकर स्वाइप फॉर स्पेस का ऑप्शन भी ऑन कर सकते हैं। देन जस्ट राइट स्वाइप से बड़े ही amazing से साउंड के साथ आप स्पेस ऐड कर सकते हैं। इसके डिक्शनरी ऑप्शन में जाकर ऑटो करेक्शन और ऑटो कैपिटलाइजेशन को कंट्रोल कर सकते हैं और इसके कीबोर्ड की पैडिंग को चेंज कर सकते हैं। साउंड में जाकर आप कीबोर्ड के वॉल्यूम को कम या ज्यादा कर सकते हैं और डिफरेंट की साउंड को सेट कर सकते हैं। लैंग्वेज के नाम पर इसमें 40 लैंग्वेज है, लेकिन इंग्लिश और हिंग्लिश के अलावा कोई काम की नहीं। और हाँ, आपको उर्दू या फारसी आती तो वो भी आपको इसमें मिल जाएगी। नंबर थ्री, क्यूनी कैम। इस ऐप को आप अपने फोटोज और वीडियोस को नॉस्टैल्जिक टच देने के लिए ट्राई कर सकते हैं। इसमें आपको मिलते हैं 180 से भी ज्यादा प्रीसेट फिल्टर, कुछ फ्री हैं और कुछ प्रीमियम, जिनको आप एक टच में अप्लाई कर सकते हैं। इनको एडिट भी कर सकते हैं और अपने हिसाब से डिफरेंट प्रीसेट्स बनाकर सेव कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको थ्री डी क्रोमैटिक एबरेशन और ग्लिच इफेक्ट का ऑप्शन भी मिलता है। कलर करेक्शन के लिए इसमें आपको एच एस एल एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिलेगा और काफी सारी फ्रेम्स भी आप इसमें ऐड कर पाएंगे। लेकिन इस ऐप को यूज करने पर क्वालिटी का प्रॉब्लम आ रहा था। जितनी हाई क्वालिटी ये प्ले स्टोर पर शो कर रहा है उससे ज्यादा कम है। Number two, holo holograms for videos. Spiderman के साथ सेल्फी या वीडियो किसे नहीं चाहिए होगा? आपको चाहिए, लेकिन उसके लिए आपको हॉलीवुड जाना होगा, तो ये थोड़ा पॉसिबल रियल में है नहीं। लेकिन इस ऐप की हेल्प से आप होलोग्राफिक स्पाइडरमैन के साथ फोटोज और वीडियोस जरूर ले सकेंगे। वैसे इसके अलावा इसमें और भी काफी सारे सेलिब्रिटीज और एनिमल्स के होलोग्राम्स मिलते हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं। पर इस ऐप को यूज करने पर कुछ कुछ प्रॉब्लम आ रही थी और जिस टाइप की क्वालिटी प्ले स्टोर पर शो कर रहा है ये ऐप उस लेवल का तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन मेरा ओपिनियन ये है कि आप अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। लेकिन मजाक मस्ती के लिए तो ये फिर भी ठीक ही है। इसको आप रिसाइज और रोटेट भी कर सकते हैं और जैसे चाहें अपनी क्रिएटिविटी दिखाएं, फोटोज और वीडियो को सेव करके अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर आप शेयर कर सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ उन्हीं फोटोज पर ठीक से वर्क करता है जो ए आर कोर इनेबल्ड के साथ है। तो यूज करने से पहले मेक श्योर आपके फोन में ए आर कोर है या नहीं। नंबर वन, ट्रूपिक्स।
इसमें आपको मिलते हैं होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन के लिए कैटेगरी वाइज नए नए amazing और cool सेटअप्स और आइडिया, जिन्हें आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करके उनको ट्राई कर सकते हैं। यहीं पर आपको सेटअप में यूज्ड लॉन्चर्स, आइकन्स पैक और विजेट्स की डिटेल्स भी मिल जाएंगी और यहीं से आप उनको इंस्टॉल भी कर सकते हैं। सेटअप फॉलो करने से पहले आप उसका प्रीव्यू भी देख सकते हैं कि वो आपकी स्क्रीन पर कैसा लगेगा। यहीं से वॉलपेपर को सेव या डायरेक्ट एज होम स्क्रीन या लॉक स्क्रीन सेट कर सकते हैं। और आपको सिर्फ वॉलपेपर ही चाहिए तो उसके लिए इसमें आपको अलग-अलग कैटेगरीज का एक ह्यूज कलेक्शन भी मिलता है, जिनको आप डाउनलोड तो नहीं कर सकते लेकिन डायरेक्ट यूज जरूर कर सकते हैं या फ्यूचर के लिए बुकमार्क करके रख सकते हैं। इन सभी ऐप्स को ट्राई करके अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। आई होप ये सभी ऐप्स आपको पसंद आई होंगी। अगर इनमें से कोई ऐप आपने यूज़ किया है या आप अभी यूज़ कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।